एक इलाके में एक बाबा जी का इंतकाल हो गया। जनाज़ा तैयार हुआ और जब उठाकर कब्रिस्तान ले जाने लगे तो एक आदमी आगे आया और चारपाई का एक पाँव पकड़ लिया और बोला कि मरने वाले ने मेरे पंद्रह लाख रुपए देने हैं, पहले मुझे पैसे दो फिर इसको दफन करने दूंगा। अब तमाम लोग खड़े तमाशा देख रहे हैं। बेटों ने कहा कि मरने वाले ने हमें तो कोई ऐसी बात नहीं कही कि वो मकरूज़ है, इसलिए हम नहीं दे सकते। मुतवफ़्फ़ी के भाइयों ने कहा कि जब बेटे ज़िम्मेदार नहीं तो हम क्यों दें। अब सारे खड़े हैं और उसने चारपाई पकड़ी हुई है। जब काफ़ी देर गुज़र गई तो बात घर की औरतों तक भी पहुंच गई। मरने वाले की इकलौती बेटी ने जब बात सुनी तो फ़ौरन अपना सारा ज़ेवर उतारा और अपनी सारी नकद रकम जमा करके उस आदमी के लिए भिजवा दी और कहा कि अल्लाह के लिए ये रकम और ज़ेवर बेच के इसकी रकम रखो और मेरे अब्बू जान का जनाज़ा ना रोको। मैं मरने से पहले सारा कर्ज़ अदा कर दूंगी और बाकी रकम का जल्द बंदोबस्त कर दूंगी। अब वो चारपाई पकड़ने वाला शख्स खड़ा हुआ और सारे मजमे को मुखातिब होके बोला, असल बात ये है कि मैंने मरने वाले से पंद्रह लाख लेना नहीं बल्कि उसका देना है और उसके किसी वारिस को मैं जानता न था तो मैंने खेल किया। अब मुझे पता चल चुका है कि इसकी वारिस एक बेटी है और इसका कोई बेटा या भाई नहीं है। अब भाई मुंह उठा के उसे देख रहे हैं और बेटे भी। बेटी वाले खुशनसीब हैं। लिहाज़ा बेटी की पैदाइश पे खुश होना चाहिए।